साबुदाना आलू की रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। किस तरह से आप इसको घर में बना सकते हैं साबुदाना आलू की चकली। तो यहाँ पे हम बहुत ही क्रिस्पी चकली बनाने वाले हैं। इसे आप समर में बना के आसानी से एक साल तक खाइए। साबुदाना आलू की चकली को आप एयरटाइट कंटेनर में भर के एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। इस चकली को आप फास्ट में, टी टाइम में, स्नैक टाइम में आसानी से तल के खाइए। तो आइए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं साबुदाना आलू की चकली। साबुदाना आलू की चकली बनाने के लिए हमें यहाँ पे सबसे पहले चाहिए होगा भीगा हुआ साबुदाना। यहाँ पे मैंने आधा किलो साबुदाना लेके इसे ओवरनाइट के लिए भिगो के रखा था, जिससे ये अच्छे से फूल चुका है। अब हमें यहाँ पे चाहिए होगा आधा किलो उबला हुआ आलू। यहाँ पे मैंने आलू को कुकर में डाल के मीडियम हाई फ्लेम पे आलू की तीन से चार सीटी ले ली। जब आलू ठंडा हो गया तब आप इसको छील लें। आलू को छीलने के बाद हमने इसका कद्दूकस कर लिया, यानी कि ग्रेट कर लिया। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने सारे आलू को ग्रेट कर लिया है। अब हम गैस पे चढ़ाएंगे एक कुकर। आप यहाँ पे कोई भी कढ़ाई या पतीला ले सकते हैं। कुकर में डेढ़ गिलास पानी डाल के इसे हम अच्छे से उबाल लेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, पानी में अच्छे से उबाल आ चुकी है। तो इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। आप यहाँ पे सेंधा नमक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसे आप इस पापड़ को व्रत में भी खा सकते हैं। तो इसमें हम डालेंगे डेढ़ से दो चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर। आप यहाँ पे कुटी हुई लाल मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे हम इस स्टेज पे डालेंगे भिगोया हुआ साबुदाना। साबुदाना डालने के बाद हम इसे 10 से 15 मिनट लगातार चलाते हुए अच्छे से पका लेंगे। यहाँ पे हम डालेंगे आधा ग्लास गर्म पानी। ये देखिए फ्रेंड्स, साबुदाना बहुत ही बढ़िया पक चुके हैं, अच्छे से ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं और गाढ़ा भी हमें इस तरह से चाहिए। तो अब हम यहाँ पे डालेंगे कद्दूकस आलू। आलू को भी हम साबुदाना में अच्छे से मिक्स करते हुए चार से पाँच मिनट के लिए पका लेंगे। गैस का फ्लेम लो मीडियम रख के हमें इसे अच्छे से मैश करना है। आलू और साबुदाना अच्छे से मिक्स हो चुका है। यहाँ पे मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है। अब हम इसको ऐसे ही गर्म कुकर में छोड़ देंगे और इसे हम ढक के रख देंगे। अब हम यहाँ पे लेंगे चकली मोल्ड, इसे तेल से ग्रीस कर लेंगे। मोल्ड को ग्रीस करने के बाद हम इसमें डालेंगे गरम साबुदाना आलू का डो। यहाँ पे मोल्ड भर के तैयार है। अब हम इसकी चकली बना के देख लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, चकली हमारी बहुत अच्छे से बन के तैयार हो रही है। जब आप यहाँ पे चकली बना लो तो आपको चकली के दोनों एंड्स अच्छे से चिपकाने हैं। तो इस तरह से हम चकली को धूप में साड़ी या प्लास्टिक पेपर इस तरह से डाल के इस पे बनाएंगे। आप इसे पंखे के नीचे बना के भी इसे तीन से चार दिन तक सुखा सकते हैं। मैं इस चकली को धूप में बना रही हूँ, जिससे ये चकली एक से दो दिन में अच्छे से सूख जाए। तो यहाँ पे इसे इस तरह से बना ले और उसके बाद इसे एक से दो दिन के लिए धूप में सुखा लेंगे। दो दिन बाद इसे मैंने धूप से निकाल लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, चकली बनके हमारी तैयार है। इस चकली को आप एयरटाइट कंटेनर में भर के एक साल तक स्टोर करके रख सकते हैं। अब हम चलते हैं तलने के प्रोसेस में। तो यहाँ पे तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। यहाँ पे हम डालेंगे चकली। इसे हम पलटते हुए अच्छे से फूलने तक फ्राई करेंगे।
तो यहाँ पे चकली हमारी अच्छे से फूल चुकी है, इसे हम निकाल लेंगे। इसे हम स्ट्रेनर में निकालेंगे जिससे इसका एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा। तो सेम प्रोसेस से हम बाकी के चकली को भी फ्राई कर लेंगे। इस तरह से पलटते हुए चकली की दूसरी बैच भी अच्छे से फूल के तैयार है। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये कितने बढ़िया फूल के तैयार है। इसे भी हम निकाल लेंगे। तो यहाँ पे साबुदाना आलू की चकली बन के तैयार है। बहुत ही बढ़िया बने हैं। आप भी इस रेसिपी को घर में बना के ज़रूर देखिए, ट्राई कीजिए मेरे इस रेसिपी को। और कैसी लगी रेसिपी कमेंट में लिख के ज़रूर बताएं। ये देखिए फ्रेंड्स, साबुदाना आलू चकली कितनी आसानी से टूट रहे हैं। इसकी क्रिस्पीनेस मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। बहुत ही बढ़िया बने हैं फ्रेंड्स।
फोटो काढ नाही.
और मैं इसको स्टोर करने वाली हूँ एयर टाइट कंटेनर में, जिससे मैं इसे एक साल तक स्टोर कर पाऊँ। फ्रेंड्स, मेरा ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।